तो जांजगीर चांपा के बोरवेल में गिरे राहुल साहू को बचाने के लिए खोदे गए गड्ढे और टनल पर अब डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी बनाई जाएगी। फिल्म की शूटिंग तक गड्ढे की बैरिकेडिंग के लिए पीडब्ल्यूडी को निर्देश दे दिए गए हैं। इसे लेकर एसडीएम रेना जमील से बात की हमारे सहयोगी उमेश मौर्य ने।
80 फीट गहरे और उतने ही चौड़े इस गड्ढे के पास मैं मौजूद हूँ। ये वही गड्ढा है जहाँ पर रेस्क्यू टीम ने ये गड्ढा किया था। 80 फीट किया गया है ये गड्ढा और इसकी चौड़ाई भी लगभग उतनी ही है। और इस गड्ढे को लेकर अब ये कहा जा रहा है कि जिला प्रशासन इस पे एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने जा रही है। हमारे साथ यहाँ पर जो एसडीएम हैं, आईएएस रैना मैम, उनसे भी बात करते हैं कि मैम इसको लेकर क्या प्लानिंग की जा रही है, यहाँ पर बैरिकेटिंग की जा रही है और क्या इसको लेकर प्लानिंग है अब आगे।
बिल्कुल, हमने ये गड्ढा जो है वो एक तरीके से लोगों के लिए आईना भी है कि इतनी छोटी सी गलती का कितना बड़ा खामियाजा भी हो सकता है। खैर, ये रेस्क्यू हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और हमने बच्चे को सफल भी निकाला। उस पर माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश थे कि हम इस पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे, इसीलिए हमने थोड़े टाइम के लिए ये गड्ढा वीडियोग्राफी वगैरह के लिए खुला भी छोड़ा था। अभी जैसे कलेक्टर सर के निर्देश भी हैं, इसको हम एक या दो दिन के अंदर ही जो है फिलिंग करवा लेंगे।
क्या होगा मैम उस फिल्म में, क्या बताया जाएगा?
जो पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन रहा है, उस बच्चे का जो स्ट्रगल रहा है, पूरी टीम, जितने सभी लोग यहाँ पे लगे हैं, चाहे वो ग्रामीण वासी थे, चाहे दूर से जो लोग आए थे, मीडिया थी, जनप्रतिनिधि थे, प्रशासन था, सभी लोग जो यहाँ पे खड़े थे, उन सभी का योगदान इसमें क्या रहा है, चाहे प्रत्यक्ष रूप से हो या अप्रत्यक्ष रूप से।
मैडम, इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने का उद्देश्य क्या समझ में आता है?
सबसे इम्पॉर्टेंट होता है नॉलेज शेयरिंग। आई थिंक ये डॉक्यूमेंट्री एक ऐसे रिपोजिटरी की तरह काम करेगा जब आने वाले समय में ये एक कोई अनोखी घटना नहीं है, ऐसी चीज़ें कई बार देश के हर कोने में होती रहती है, लेकिन हमारे पास कुछ अवेलेबल नहीं होता है कि कैसे उसको हम रेस्क्यू कर सकते हैं, क्या देख सकते थे। हर जगह का टेरेन अलग होता है, सिचुएशंस अलग होती हैं, वो एक जगह के दूसरी जगह पर रेप्लिकेबल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो शायद यहाँ पे जो भी हमने टेक्निकलिटीज़ यूज़ की हैं, जो साइंस यूज़ किया, जो मोडालिटीज़ थी ऑपरेशन की, वो शायद लोगों के सामने आए। इन फ्यूचर हो सकता है ये किसी भी प्रकार से ऐसी कभी कोई घटना, वैसे तो हम यही प्रार्थना करेंगे कि ऐसी कोई घटना कभी ना हो, बट अगर कभी कहीं ऐसा कुछ होता है तो वो एज अ रिपोजिटरी उनके लिए यूज़ किया जा सके।
कैमरामैन दीपक साहू के साथ उमेश मौर्य, बंसल न्यूज़, जांजगीर।